We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
तो चलिए दोस्तों रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ लिया है मैंने ऑरेंज जूस, यहाँ मैंने ट्रॉपिकाना का ऑरेंज जूस लिया। आप चाहें तो फ्रेश ऑरेंज जूस भी ले सकते हैं। तो ऑरेंज जूस की जो क्वांटिटी हम लेने वाले हैं वो हम लेंगे एक कप। तो ये देखिए मैंने एक कप ट्रॉपिकाना का ऑरेंज जूस ले लिया और इसे मैंने कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब साथ ही साथ इसमें मैं डालने वाली हूँ वन फोर्थ कप नॉर्मल पानी। इसके बाद हम फ्लेम स्विच ऑन करेंगे। जैसे ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालने वाले ढेर सारे अपने चॉप्ड ड्राई फ्रूट्स या अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स आप इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने ढेर सारा ड्राई फ्रूट्स डाल दिया और इनको अब हम स्टर करते रहेंगे कंटिन्यूसली तब तक जब तक कि ये अच्छी तरह से उबाल ना आ जाए और साथ ही साथ पूरे जूस जो है हमारे ड्राई फ्रूट्स के अंदर समा न जाए। तो ये देखिए हमारे ड्राई फ्रूट्स ऑरेंज जूस के अंदर जाके अच्छी तरीके से फूल चुके हैं। अब हम इसको स्विच ऑफ कर देंगे और ठंडा होने के लिए रखेंगे। साथ ही साथ यहाँ मैंने अब लिया है तेल। कोई भी आप कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जिसमें कोई स्मेल ना हो। तो ये लिया है मैंने हाफ कप और अब यहाँ लिया है मैंने हर्षे का कैरामल सिरप। तो दोस्तों कई लोगों को कंप्लेन होती है कि जब हम शुगर का कैरामल बनाते हैं तो वह जल जाता है या कड़वा हो जाता है। तो उसके इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैंने यहाँ हर्षे का कैरामल सिरप लिया है। ये लिया है मैंने एक कप। तो ये लिया मैंने पहला आधा कप लिया और ये फिर मैंने दूसरा आधा कप, तो टोटल वन कप मैंने कैरामल सिरप लिया है। साथ ही साथ लिया है आधा कप दही, फ्रेश दही है, खट्टी नहीं होनी चाहिए। और अब इसको हम अच्छी तरीके से फेंटेंगे तब तक कि जब तक कि ये अच्छी तरीके से क्रीमी ना हो जाए। तो ये देखिए करीबन दो से तीन मिनट लगे हैं इसको हैंड ब्लेंडर से फेंटने में और ये पूरी तरह से क्रीमी और चॉकलेटी नज़र आने लगा है। अब यहाँ लिया है मैंने मैदा, ये लिया है मैंने डेढ़ कप, पहला एक कप लिया और अब ये फिर से मैंने ये ले लिया आधा कप। तो टोटल मैदा लिया है मैंने डेढ़ कप। और साथ ही साथ ले रही हूँ मैं बेकिंग पाउडर वन टीएसपी और अब इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ बेकिंग सोडा हाफ टीएसपी। आपके पास यदि बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा ना हो तो आप इनो का प्रयोग भी कर सकते हैं। अब इसको हम अच्छे तरीके से छान लेंगे। छानने का एक फ़ायदा ये होगा कि एक तो इसमें से लम्प कोई होगा तो वो निकल जाएगा, साथ ही साथ एयरेशन बहुत अच्छा होगा। तो आप जब भी केक बनाएं ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छानना ना भूलें। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ मिल्क पाउडर दो टेबल स्पून। तो ये मैंने दो table spoon milk powder add कर दिया। अब डाला है मैंने यहाँ लौंग का पाउडर हाफ टी एस पी जिसको क्रश करके रखा था। साथ ही साथ डाल रही हूँ जायफल पाउडर वन फोर्थ टी और अब इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ जिंजर पाउडर, ये भी डाला है मैंने one fourth T S P. Christmas cake जो होता है वो स्पाइसी केक होता है, इसलिए इसमें इन मसालों का प्रयोग हमें ज़रूर करना पड़ता है।
अब इन मिश्रण को, ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम अपने वेट इंग्रेडिएंट्स के साथ अच्छी तरीके से मिक्स करने वाले हैं। हल्के हाथों से ही पहले हम मिक्स करेंगे, उसके बाद इसको हम थोड़ा सा स्पीड को बढ़ाते हुए अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा बैटर क्रिसमस केक का हो गया तैयार। अब ये क्रिसमस केक हो और इसमें ड्राई फ्रूट्स ना हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता। तो ऑरेंज जूस में जो हमने अपने ड्राई फ्रूट्स को बॉयल करके रखा था उसको मैं इसमें डाल रही हूँ। ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी आप अपने इच्छा अनुसार घटा या बढ़ा सकते हैं। अब ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद हम इसको बैटर में अच्छी तरीके से हल्के हाथों से मिक्स कर देने वाले हैं। तो देखिए ये बैटर मेरा अच्छी तरीके से मिक्स हो गया क्रिसमस केक का। अब इसको मैंने केक टिन को, जिसको मैंने पहले से ग्रीस करके रखा था बटर पेपर लगाकर, उसमें मैंने कर दिया है इसको ट्रांसफ़र। टैप करेंगे ताकि कोई भी एयर बबल हो तो निकल जाए। अब इसके ऊपर हम चाहें तो थोड़े से ड्राई फ्रूट्स को फिर से गार्निश कर सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है, पर डालने से ये दिखने में अच्छा लगता है। अब आज के केक को हम बिना ओवन के बना रहे हैं। तो यहाँ लिया है मैंने मोटे तले वाली कढ़ाई ली है, जिसको कि मैंने मीडियम फ्लेम पर, लो मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए गर्म होने के लिए रख दिया था। और अब इसमें अपना केक टिन मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ। देखिए कितना प्यारा दिख रहा है ना केक, तो बेक होने के बाद तो मज़ा आने वाला है। अब इसको मैंने ढक दिया और ढक कर पचास मिनट के लिए करीबन बेक करने के लिए छोड़ दिया है। जब केक ठंडा हो जाए तो हम इसको डीमोल्ड करने वाले हैं। और ये देखिए वाह, कितने अच्छे तरीके से हमारा केक बेक हो चुका है। अब मैं आपको बटर पेपर निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना प्यारा हमारा केक बेक हुआ और ये देखो कितना स्पॉन्जी बना है। तो खाने में ये डिलीशियस और सॉफ्ट तो होने ही वाला है। तो उम्मीद करती हूँ आज के ये केक की रेसिपी, क्रिसमस केक की रेसिपी मेरे दोस्तों को पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो रेसिपी को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों आप सबों को क्रिसमस की फिर से ढेर सारी बधाई। और आपने यदि मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Once again Mollie's kitchen wishing you all a merry Christmas and happy new year. Bye bye दोस्तों, फिर मिलती हूँ।